नमस्कार दोस्तों, Yogesh Technical में आपका फिर से बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे वाटर डिस्पेंसर के बारे में। मैं आपको वाटर डिस्पेंसर के सभी कंपोनेंट, कंप्रेशर, कंप्रेशर के कूलिंग वाट, बीटीयू व उसकी कैपेसिटी, कंप्रेशर के हॉर्स पावर तथा कैपिलरी व इस उपकरण के बैक प्रेशर के बारे में भी हम इस वीडियो के दौरान जानेंगे। अगर आप नए टेक्नीशियन हैं तो वीडियो में अवश्य बने रहिएगा और अगर आप परिपक्व हैं तो वीडियो को स्किप कर सकते हैं। और एक ज़रूरी बात, अगर आप रेफ्रिजरेशन किसी टूल को लेना चाहते हैं तो या उसके बारे में जानना चाहते हैं तो वीडियो को डिस्क्रिप्शन में जाकर मैंने काफ़ी लिंक दिए हुए हैं, वहां जाकर आप उनके बारे में जान सकते हैं, वहां से खरीद सकते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले हम बात करेंगे कि वाटर डिस्पेंसर कितनी कैपेसिटी के आते हैं लगभग तथा कितना पानी यह एक घंटे में ठंडा कर सकते हैं तथा इसके नीचे वाली कैबिनेट का तापमान कितना होता है। तो दोस्तों यह मुख्यतः टेबल टॉप व फ्लोर माउंटिंग टाइप के आते हैं तथा इनमें कूलिंग कैबिनेट व स्टोरेज कैबिनेट टाइप मॉडल आते हैं। लगभग सभी में तीन वाल्व या नल भी हम कह सकते हैं जो नॉर्मल पानी, कोल्ड पानी तथा गर्म पानी के होते हैं, अक्सर आपने देखा होगा। दोस्तों इसमें लगभग 2.5 लीटर से तो दोस्तों सबसे पहले हम बात करेंगे कि वाटर डिस्पेंसर कितनी कैपेसिटी के आते हैं तथा कितना पानी यह एक घंटे में ठंडा कर सकते हैं, वह इसके नीचे वाली कैबिनेट का तापमान कितना होता है। ये सभी बातें मैं आपको बताता चलूँगा और साथ-साथ आप वीडियो को देखते जाइएगा, इसके सभी कंपोनेंटों को आप ध्यान से देखते रहिएगा, वो कैसे कार्य करते हैं ये आपको वीडियो को देखकर ही पता लग जाएगा। तो दोस्तों यह मुख्यतः टेबल टॉप व फ्लोर माउंटिंग टाइप में आते हैं तथा इनमें कूलिंग कैबिनेट व स्टोरेज कैबिनेट टाइप मॉडल आते हैं। लगभग सभी में तीन वाल्व या आप नल भी कह सकते हैं होते हैं जो नॉर्मल पानी, कोल्ड पानी व गर्म पानी के होते हैं। इसमें लगभग 2.5 लीटर से लेकर 3.2 लीटर तक का ठंडा पानी स्टोर हो सकता है और यह लगभग 3 लीटर प्रति घंटे की स्पीड से पानी को ठंडा करता है। अभी आप जो सामने देख रहे हैं यह इसका कंडेंसर है और यह वायर मेश टाइप है, यानी कि जैसा कंडेंसर हमारे पहले वाले फ्रिजों में आता था बाहर की ओर लगा हुआ, ऐसा ही कंडेंसर इसमें दिया हुआ है। इसको फोल्ड कर दिया गया है ताकि यह कम स्थान ग्रहण करे और जितना एरिया हमारे इस वाटर डिस्पेंसर का है उतना एरिया ही यह कवर करे ताकि यह ज़्यादा स्थान न ग्रहण करे। आप इसका कंप्रेशर देख सकते हैं, इसका जो कंप्रेशर है उसका जो मॉडल नंबर है वो भी मैं आपको बताऊंगा और इसमें अगर आपको कभी ज़रूरत पड़ती है कि तेल कितना डालना है वो भी मैं आपको वीडियो के मध्य बताता चलूँगा। अगर आप नए हैं तो इस वीडियो में लास्ट तक बने रहिए, काफ़ी काम की चीज़ें हैं जो मैं आपको वीडियो के दौरान बताता रहूँगा। आप वीडियो को देखते और ध्यान से सुनते रहिएगा।
तो दोस्तों इसके कूलिंग कैपेसिटी वाट लगभग 80 वाट से लेकर 100 वाट तक के होते हैं और जो हॉट वाटर स्टोरेज कैपेसिटी है वो लगभग एक लीटर के आसपास होती है और यह पाँच लीटर प्रति घंटे के हिसाब से पानी को गर्म कर सकता है। यहाँ पर इसका कंप्रेसर लगा हुआ है, आप सामने देख सकते हैं। इसमें सिंपल रिले ही लगती है और वो सामने आप जो थर्मोकोल से घिरा हुआ देख रहे हैं वो इसका हॉट चैम्बर है, उसी में पानी गर्म होता है, उसके अंदर एक हीटर लगा होता है। और जो यह टैंक आप ऊपर देख रहे हैं यह इसका ठंडे पानी का टैंक है, इसमें पानी ठंडा होता है। और ऊपर जो यू आकार का आप एक वाल अलग से देख रहे हैं, इसी से हमारा नॉर्मल पानी जाता है। ये देखिए, ये वो स्टोरेज इसका गर्म पानी का टैंक है। आप देखिए थर्मोकोल से घिरा हुआ, उस पर दो थर्मोस्टेट भी लगे हुए हैं, आप ध्यान से देख सकते हैं। यह है इसका कंडेंसर है जो मैंने आपको पहले ही बता दिया है और ऊपर की तरफ इसका थर्मोस्टेट लगा होता है। और जो गर्म पानी का तापमान होता है दोस्तों वो लगभग 90 डिग्री सेंटीग्रेड तक पहुंच जाता है। ये इसका ठंडे पानी का स्टोरेज टैंक है। अब मैं आपको इसका आगे वाला पोर्शन दिखाता हूँ। इसमें तीन टैप होते हैं, जिसमें से एक में नॉर्मल पानी आता है, एक में ठंडा पानी आता है और एक में हॉट वाटर पानी आता है। और सामने इसकी यह कैबिनेट है। दोस्तों यह कैबिनेट की जो कैपेसिटी होती है वो लगभग 20 लीटर के आसपास होती है और कैबिनेट के अंदर का जो तापमान है वो लगभग 12 सेंटीग्रेड तक होता है। इसमें हम हमारे लिक्विड पेय पदार्थ रख सकते हैं। ये आप आगे का हिस्सा देख सकते हैं। जो ये स्टील का टैंक है इसके नीचे की तरफ कूलिंग कोयल है जो थर्मोकोल से ढक दी जाती है ताकि इंसुलेशन बना रहे। और यह इसका कंप्रेशर है। जो इसमें कंप्रेशर लगा हुआ है दोस्तों वो एस छत्तीस जी low back pressure type का है। आर एक सौ चौंतीस से रेफ्रिजरेंट इसमें भरी जाती है। और इसका जो बैक प्रेशर है वो भी हम जानेंगे कि यह कितना बैक प्रेशर दिखाएगा अभी रनिंग में। देखिए आप देख सकते हैं हमने इसे शुरू कर दिया है। टैंक के अंदर कूलिंग आना शुरू हो चुकी है। आप नीचे की तरफ देख सकते हैं बर्फ़ जमना शुरू हो गई है। दोस्तों जो इसके पानी का तापमान है वो लगभग 10 डिग्री सेंटीग्रेड के आसपास होता है, जिसे कि हम आराम से पी सकें। फिर भी अगर पानी ज़्यादा ठंडा हो तो आप नॉर्मल पानी मिलाकर उसे बैलेंस कर सकते हैं। और इसके बैक प्रेशर को भी आप देख सकते हैं, लगभग 10 पी एस I जी के आसपास इसका बैक प्रेशर है, यानी कि कंप्रेसर चलते हुए दस पी एस I जी ही इसका बैक प्रेशर है, क्योंकि जो यह एप्लीकेशन है यह लो बैक प्रेशर टाइप है। यानी कि मैं आपको हर बार बताता हूं कि बैक प्रेशर हमेशा एप्लीकेशन एप्लीकेशन के हिसाब से चेंज हो जाता है। अगर यही यह वाटर कूलर होता तो आर एक सौ चौंतीस ए का बैक प्रेशर लगभग आपका तीस के आसपास आता, लेकिन यह low back pressure type application है, इसलिए इसका जो बैक प्रेशर है वो दस पी एस I के आसपास ही आएगा। अभी बाहर का तापमान ज़्यादा नहीं है, जैसे जैसे बाहर का तापमान बढ़ता रहेगा वैसे वैसे इसका बैक प्रेशर भी बढ़ जाएगा। यह इसका कैबिनेट है, इसमें प्लेट टाइप एपरेटर लगा हुआ है और इस कैबिनेट का जो अंदर का तापमान है वो लगभग 12 सेंटीग्रेड तक पहुंच जाता है और इसकी जो कैपेसिटी होती है कैबिनेट की वो 20 लीटर के आसपास होती है। मॉडल के हिसाब से कैपेसिटी बदल जाती है, कम या ज़्यादा कैपेसिटी आपको कंपनी दे सकती है। ये प्लेट टाइप एपरेटर हमारे पुराने फ्रिजों में भी आते थे, अगर आपने कभी देखे हों। तो दोस्तों ये कैबिनेट आपने देख ली है, इसमें नीचे की तरफ पानी के लिए ड्रेन बनी हुई है ताकि अगर इस प्लेट टाइप एपरेटर मॉइस्चर जमा हो तो वो इस ट्रे में इसका पानी नीचे चला जाए और वो बाहर निकल जाए। इसमें आप देख सकते हैं ऊपर की तरफ इनपुट और आउटपुट है। देखिए ये चैम्बर आपको मैं दिखाने की कोशिश करता हूँ जो थर्मोकोल से कवर्ड है, यही इसका गर्म पानी का चैम्बर है, यानी टैंक है आप इसे बोल सकते हैं। और इसका जो बैक प्रेशर है वो दस पी एस I जी के आसपास है, वो आपने देख ही लिया। अब हम बात करते हैं इसका जो कंप्रेशर लगा हुआ है वो 220 वोल्ट 50 एच जेड का ही कंप्रेशर है और इसका मॉडल नंबर है एस छत्तीस G low back pressure type का यह कंप्रेशर है और यह एक बटे दस हॉर्स पावर का कंप्रेशर है। दोस्तों यह आपको ध्यान में रखना है। जो इसकी HP है वो एक बटे दस हॉर्स पावर है और इसका जो डिस्प्लेसमेंट है वो तीन पॉइंट छः सी सी होता है तथा ये R S I R type winding से संबंधित है, यानी कि रेजिस्टेंस स्टार्ट इंडक्शन, यानी कि इसमें कोई कैपेसिटर नहीं लगता। यह वो गर्म पानी का चैम्बर है, इसमें थर्मोस्टेट आप लगे हुए देख सकते हैं, इसी में पानी गर्म होता है। वह इसकी जो BTU है दोस्तों वो दो सौ तिहत्तर है और इसके जो कूलिंग वाट है वो अस्सी हैं और इसमें आप लगभग एक सौ पैंसठ एम एल ऑयल चार्ज कर सकते हैं अगर आपको कभी ज़रूरत पड़ती है तो। और दोस्तों इसमें जो कंप्रेशर लगा है वो चाइनीज ही है तथा इसका नंबर एस छत्तीस जी है। यह लगभग जीरो पॉइंट आठ एम्पेयर का लोड लेता है और इसमें लगभग अड़तालीस से पचास ग्राम रेफ्रिजरेंट चार्ज की जाती है, जो मशीन अभी आप देख रहे हैं।
और अगर इसमें आपको कभी कैपिलरी बदलने की ज़रूरत महसूस होती है तो दोस्तों इसमें लगभग 0.26 से लेकर 0.28 नंबर तक की कैपिलरी आप लगा सकते हैं, जो आपको जल्दी से उपलब्ध हो जाए। और वो लगभग साढ़े चौदह फुट कैपिलरी आपको लगानी है। इसमें जो उसकी लंबाई हुई कैपिलरी की वो साढ़े चौदह फुट ही होगी और जीरो पॉइंट जीरो छब्बीस से लेकर जीरो पॉइंट जीरो अट्ठाईस तक नंबर की कैपिलरी आप इसमें लगा सकते हैं। तो दोस्तों यह थी डिटेल वाटर डिस्पेंसर के बारे में। कोशिश थी कि पूरी जानकारी आपको उपलब्ध करा पाऊँ जो आपको ज़रूरी है। वीडियो को लाइक और शेयर अवश्य कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करना भी मत भूलिएगा। धन्यवाद दोस्तों।